आईए दोस्तों, देखते हैं माचिस की तीली कैसे बनती है। पहले छोटे-छोटे गोलाकार लकडियों के उपरी परत को निकाल लिया जाता है और उस लकडि को मशीन में डाल कर बहुत सारे लंबे-लंबे लेयर निकाल लिये जाते हैं। फिर उन लेयर को एक दूसरी मशीन में डाल कर छोटी-छोटी तिलिया काट ली जाती है। तीलिया काटने के बाद उन सभी को कड़ी धूप में सूखने के लिए रख दिया जाता है। सूखने के बाद उन सभी तीनों को एक दूसरे मशीन में डाल कर खराब तीन या अलग कर ली जाती है। अब उन तीलियों को एक बड़ी मशीन में डाल कर मसालों से गुजारा जाता है। मसालों से गुजारने के बाद हम सभी को हीट किया जाता है। हिट हो जाने के बाद उन सभी तिलियों को माचिस के छोटे-छोटे डिब्बों में पैक करके आप तक पहुंचा दिया जाता है। अगर विडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिए।